Hello all, this is Sanvi Sharma. I welcome you all to my YouTube channel Soulful Journey. आज मैं जनरलाइज रीडिंग करने जा रही हूँ जो कि December 2020 के लिए है। आज की रीडिंग लियो यानी कि Singh Rashi वाले लोगों के लिए है। ये एक जनरलाइज रीडिंग है। हो सकता है ये रीडिंग आपके साथ कम्प्लीटली रेजोनेट हो, हो सकता है ये रीडिंग आपके साथ बिल्कुल भी रेजोनेट ना हो, हो सकता है ये रीडिंग आपके साथ पार्शली रेजोनेट हो। तो अगर आप अपनी किसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मुझसे चाहते हैं तो आप अपनी पर्सनलाइज रीडिंग मेरे साथ बुक कर सकते हैं। ये बुकिंग आप मेरे व्हाट्सएप के थ्रू या मेरी ईमेल आईडी के थ्रू कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। सो लेट्स चेक कि दिसंबर का महीना लियो यानी कि Singh Rashi वाले लोगों के लिए क्या लेकर आ रहा है। So Leo people, let's start your reading. यहाँ पर एक ही टाइप का साइकिल मुझे नज़र आ रहा है और ऑलमोस्ट बहुत सारे लियो पीपल इसी एनर्जीज में एंटर करेंगे। ओके, तो इन कार्ड्स को हम थोड़ा सा अरेंज कर लेते हैं। लियो पीपल, आप लोग दिसंबर के मंथ में अपनी डायरेक्शन चेंज करने वाले हैं। आप या तो अपने जॉब में या अपने बिजनेस में या अपनी पर्सनल लाइफ में अपनी डायरेक्शन चेंज करने वाले हैं और जो डायरेक्शन आप ऑप्ट करने वाले हैं वो बहुत ही ज़्यादा फर्टाइल, अबंडेंट और खुशहाली भरी डायरेक्शन है। वो डायरेक्शन आपके लिए 100% प्रॉफिटेबल सिद्ध होगी, आपके लिए अच्छी सिद्ध होगी। आप किसी नए इंसान से कम्युनिकेट कर सकते हैं। ये कम्युनिकेशन सोशल मीडिया के थ्रू हो सकता है, फेसबुक, इंस्टाग्राम, किसी भी ऐसे जो सोशल प्लेटफॉर्म है उससे आप किसी नए इंसान के साथ कम्युनिकेट कर सकते हैं। या हो सकता है आपको कोई आपका पुराना पार्टनर कम्युनिकेट करे, कोई पुराना इंसान, कोई पुराना फ्रेंड, कोई बिजनेस पार्टनर, कोई आपका पुराना फ्रेंड जो आपकी जॉब में हेल्प कर सकता है, एडवाइस कर सकता है। उस तरह की कुछ इम्पॉर्टेंट कम्युनिकेशन यहाँ पर नज़र आ रही है।
Leo people, आप लोग दिसंबर के महीने में बहुत ही पैशनेटली काम करेंगे। यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है कि कुछ कार्मिक साइकिल आपका ख़त्म होगा और जिस सिचुएशन ने आपको बहुत लंबे अरसे से जकड़ कर रखा है, आप उस सिचुएशन से बाहर आ जाएंगे। आप उस सिचुएशन से बाहर निकलने के लिए अपना रास्ता बना लेंगे। आप अपने लव लाइफ में, पर्सनल लाइफ में, जॉब में, बिजनेस में बहुत ही पैशनेटली काम करेंगे। इस तरह की एनर्जीज हैं आपकी लियो पीपल, Singh Rashi वाले लोगों की फॉर दिसंबर 2020। आपने अगर अपने ऊपर काम किया है, अपनी हायर सेल्फ में काम किया है, तो डेफिनेटली आपका यूनियन या तो डिवाइन के साथ हो पाएगा अगर आप स्पिरिचुअल रास्ते पर हैं। दूसरी चीज़ ये है, अगर आपका ब्रेकअप हुआ है या हस्बैंड वाइफ के बीच में कोई भी प्रॉब्लम चल रही है तो आपका पैचअप होने के चांसेस हैं यहाँ पर और आपकी पर्सनल लाइफ बहुत अच्छी होने वाली है। जॉब के अंदर आप अपने दिल से काम कर पाएंगे, आपको इमोशनल सेटिस्फेक्शन मिलेगी अपने काम से, क्योंकि डिवाइन उस चीज़ में आपकी हेल्प करेंगे। द अदर थिंग, जिनके साथ आप बिजनेस कर रहे हैं, बिजनेस प्रोफाइल में हैं अगर आप, तो वो पार्टनर आपके आइडियाज़ को, आपके विजन्स को समझेगा। इस तरह की एनर्जी है लियो पीपल आप लोगों के लिए। द अदर थिंग इज, अगर आप स्पिरिचुअल रास्ते पर हैं तो जो आपका यूनियन होगा ना, उसमें आपको एनलाइटनमेंट, आपकी इंट्यूशन बहुत स्ट्रांग होने वाली है। आपने अगर बहुत ही बुरा वक्त देखा है तो आपके सारे दुख कहीं ना कहीं कट जाएंगे। इस तरह की एनर्जीज हैं Singh Rashi वाले लोगों के लिए for December 2020। The next card is Knight of Pentacles. आपको आपकी करियर के अंदर, आपके जॉब के अंदर, आपके बिजनेस के अंदर आपको फ़ायदा होने वाला है, आपको एक प्रपोजल मिलने वाला है जिससे आपकी स्टेबिलिटी बढ़ जाएगी। देखिए ये जो हॉर्स है इसके पैर ज़मीन पर है, स्टेबल एनर्जीज में है। पेंटिकल्स का कार्ड है, आपको पैसे के टर्म्स में फ़ायदा होगा, आपको अपॉर्चुनिटी मिलेगी, आपको कहीं से प्रपोजल मिलेगा। आपके लव लाइफ के टर्म्स में आपको प्रपोजल मिल सकता है या आप किसी को प्रपोजल दे सकते हैं। आपके घर की ओवरऑल स्टेबिलिटी बढ़ेगी क्योंकि आप अपने करियर में, अपने जॉब में ग्रो करेंगे। ओके, इस तरह की एनर्जी है आपके लिए। The other thing here, the world का कार्ड है, आपका एक साइकिल ख़त्म हो चुका है, आप नए साइकिल में दिसंबर में एंटर कर रहे हैं। अब आप बहुत कॉन्फिडेंट एनर्जीज में हैं, आपने बहुत सारा एक्सपीरियंस गेन कर लिया है, अब आपके पास हर हालातों से जूझने का तजुर्बा है और आप खुद में ग्रो किया है आपने अपने आप को, हालातों ने आपको अंदर से मैच्योर कर दिया है। आप बिल्कुल भी इमेच्योर एनर्जीज में अब नहीं हैं, पूरी स्ट्रेंथ में होंगे आप दिसंबर 2020 में। Very beautiful energy Leo people आप लोगों के लिए। ये जो ड्रीम है ये आप काफ़ी लंबे टाइम से देख रहे हैं और इसको अचीव नहीं कर पा रहे थे। दिसंबर की एनर्जीज आपके लिए इस तरह से है कि अब आप एक केयर फ्री ज़िंदगी जी पाएंगे। आप इतने कॉन्फिडेंट हैं कि अब आपको कुछ लूज़ करने का कोई डर नहीं है। अब आप अपने घर वालों के साथ एक क्वालिटी टाइम स्पेंड कर पाएंगे, अपने लव्ड वंस के साथ एक क्वालिटी टाइम स्पेंड कर पाएंगे, आप अपनी पुरानी मेमोरीज़ को चेरिश करेंगे। इस तरह की एनर्जीज़ हैं। ओके, लेकिन एक चीज़ ज़रूर है, आप थोड़े डिफेंसिव हो जाएंगे। मीन्स अब जो आपने गेन किया है आप उसे किसी भी लेवल पर लूज़ नहीं करना चाहेंगे। ओके, आप फ्रस्ट्रेशन वाली एनर्जी से बाहर निकल चुके हैं, लेकिन अभी भी थोड़े इनडिसिसिव हैं। डिसीजन लेने में आपको थोड़ा सा वक्त लगेगा। आप सिचुएशन से बाहर आए हैं, ये बहुत अच्छी चीज़ है, लेकिन एक डर आपके अंदर बना हुआ है, चाहे आपकी पर्सनल लाइफ को लेकर है, जॉब को लेकर है, बिजनेस को लेकर है, आपके एग्ज़ाम किसी को लेकर है, कुछ डर आपके अंदर बना हुआ है। लेकिन घबराने की बात नहीं है लियो पीपल, आप लोगों के लिए जो एनर्जी है वो खूबसूरती से बदल रही है, तो आप इस एनर्जी के साथ आगे की तरफ को बढ़िए, डेफिनेटली आप सक्सेस गेन कर पाएंगे। ओके, और यहाँ पर बॉटम ऑफ द डेक पर किंग ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है। अब आप अपनी ज़िंदगी की कमांड को अपने हाथ में पकड़ पाएंगे, आप अपने डिसीजंस खुद बनाएंगे, आप उन डिसीजंस को खुद फॉलो करेंगे और अपने नियमों पर कायम रहेंगे। आपको जब भी कोई डिसीजन लेना होगा तो आप किसी की उसमें इंटरफेरेंस बर्दाश्त नहीं करेंगे, जो कि बहुत अच्छी चीज़ है। आपको पता है आपको ज़िंदगी में अब आगे क्या करना है, ये आपको आपके एक्सपीरियंस से ये चीज़ आई है। अब अगर कोई आपको इंसान गलत भी समझेगा तो आपको बिल्कुल भी फ़र्क नहीं पड़ेगा। रीज़न उसका ये है कि आप खुद बहुत क्लियर एनर्जीज़ में आ चुके हैं। इस तरह की एनर्जीज़ हैं लियो पीपल आपकी। देखिए, ये लियो यानी कि Singh Rashi वाले लोगों के लिए हाईएस्ट एनर्जी है। ये कोई राशिफल नहीं है। दिसंबर में हाईएस्ट एनर्जी लियो Singh Rashi वालों की ये है। अगर आपके साथ ये रीडिंग रेजोनेट नहीं हो रही है तो इसका मतलब ये है कि एनर्जी साइकिल में आप कहीं नीचे हैं। तो आप पिछले मंथ की एनर्जी को चेक कीजिए, शायद आपकी अभी भी एनर्जी वहाँ है, आपने शायद अपने ऊपर काम नहीं किया तो आप एनर्जी के साइकिल में नहीं होंगे। ओके, सो लेट्स सी कि आकाशिक रिकॉर्ड्स से क्या एनर्जी निकलती है आपके लिए, direct messages from universe. Let's see that.
Okay, what are the energies for Leo people for December 2020? Leo people, let's start the reading. आप लोग अब बैलेंस बनाना ज़िंदगी में सीख गए हैं। आपके अंदर मैच्योरिटी आई है, वो मैंने आपको बताया। आप लोगों में फ़र्क करना भी सीख गए हैं। आपको पता लग गया है कि कौन सा इंसान आपके लिए सही है और कौन सा इंसान आपके लिए गलत है। आप उस चीज़ में फ़र्क करना सीख गए हैं और दिसंबर में ये एनर्जीज़ और ज़्यादा प्रोमिनेंट हो जाएंगी। आपकी मैच्योरिटी आपकी ज़िंदगी को बहुत ही खूबसूरत बनाने वाली है। अगर पास्ट में आपने बहुत ही स्ट्रगल की एनर्जीज देखी हैं तो आज शायद आपको उस चीज़ का जवाब मिल रहा होगा कि आपको डिवाइन ने ऐसे पाथ पर क्यों डाला, ताकि आपके अंदर ये मैच्योरिटी लेवल आ सके। ओके, द और यहाँ पर मुझे एक चीज़ और नज़र आ रही है कि आपके अंदर एक इमोशनल स्टेबिलिटी भी आ रही है। द अदर थिंग इज एटसम का कार्ड है। आपने अपने ऊपर इतना काम किया है कि अब दिसंबर के मंथ से अगर आप हेल्प मांगे एंजल से, गाइड से, किसी से भी हेल्प मांगे तो आपको हेल्प उसी वक्त मिलेगी। आपके आसपास आपके एंजल्स, आपके गार्डियंस और आपके फ्रेंड्स आपको हेल्प करने के लिए अवेलेबल हैं, आपके एंसेस्टर्स अवेलेबल हैं आपको हेल्प करने के लिए, लेकिन आपको ये हेल्प मांगनी पड़ेगी। हेल्प एट हैंड है, लेकिन हेल्प मांगनी होगी तभी मिलेगी। ओके, लेकिन आप बहुत पॉजिटिव ऑरा से सराउंडेड हैं, वो चीज़ दिख रही है यहाँ पर। The other thing is that आपकी ज़िंदगी के अंदर बैलेंस आ रहा है और दिसंबर में ये बैलेंस और ज़्यादा आएगा। जैसे ही ये बैलेंस कंप्लीट होगा तो आप अपने ज़िंदगी में एक किंग की तरह हो जाएंगे जिसके पास वेल्थ भी होगा, विजडम भी होगा और माइंड भी होगा। विल पावर बहुत स्ट्रांग हो जाएगी आपकी, विजडम आपको हर एक चीज़ की समझ होगी, आपको हर एक सिचुएशन पर रिएक्ट करने का पता होगा। दिसंबर में ये चीज़ बहुत बढ़ने वाली है, बैलेंस जैसे जैसे अचीव होता जाएगा। एंड माइंड का कार्ड है, आपके माइंड में एकदम हर एक चीज़ को लेकर क्लैरिटी होगी, आपको डिसीजंस लेने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी, आप कोई भी फिकल माइंडेड डिसीजन नहीं ले रहे हैं और ना आप लेंगे, दिसंबर में भी नहीं लेंगे। ओके, अच्छी एनर्जीज की तरफ को आप बढ़ रहे हैं, आप ग्राउंडेड हो रहे हैं, आपकी जड़ें मजबूत हो रही हैं। एंड यहाँ पर द आर्किटेक्ट का कार्ड है। अब आप अपने ज़िंदगी के खुद शिल्पकार हैं। आप जिस तरह से अपनी ज़िंदगी को बनाना चाहते हैं आप बना पाएंगे और डिवाइन इस चीज़ में आपकी हेल्प करेंगे। डिवाइन आपको सही रास्ते पर रखेंगे। वो उनसे अगर आप गाइडेंस लेंगे तो आपको बहुत क्लियर गाइडेंस मिलेगी जो कि आपके लिए बहुत ही प्रोडक्टिव साबित होगी। ओके, और यहाँ पर बॉटम ऑफ द डेक का कार्ड है द ट्रेजर। देखिए, इतनी स्ट्रॉन्ग एनर्जीज के बाद बॉटम ऑफ द डेक पर द ट्रेजर का कार्ड इस वजह से आया है क्योंकि कहीं ना कहीं आपके अंदर कॉन्फिडेंस की कमी है। आपको अभी भी ऐसा लग रहा है कि चीज़ें ठीक हो भी रही हैं, आप डाउट कर रहे हैं उन चीज़ों के ऊपर। आपको ऐसा लग रहा है कि कहीं और बुरा तो नहीं होने वाला है, जिसकी वजह से आप बहुत परेशान हैं। आपको ऐसे लग रहा है कि शायद तूफान से पहले की शांति है ये, बट ऐसा नहीं है। आपकी ज़िंदगी का वक्त सच में बदल रहा है। आप अपने पास्ट को लेकर परेशान मत होइए, अपने अंदर करेज रखिए, अपने अंदर वेल पावर को अपने को स्ट्रांग रखिए। आपके लिए चीज़ें बहुत अच्छे तरह से बदल रही हैं, बहुत अच्छा रिजल्ट देने वाली हैं। बहुत ही खूबसूरत एनर्जीज हैं आप लोगों के लिए। Singh Rashi वाले लोगों के लिए दिसंबर का महीना बहुत कुछ पॉजिटिव लेकर आ रहा है। लेट्स सी कि आपको दिसंबर के महीने में क्या करना है। What should be your mode of action? Leo people, what should be the mode of action for December 2020? आपको किस तरह से काम करना है for December 2020? Bottom of the deck पे फेजेस एंड साइकिल्स। जब मैंने इन कार्ड से रीडिंग की थी तो मैंने आपको एक चीज़ बोली थी कि आपका एक साइकिल ख़त्म हो गया है, आप दूसरे साइकिल में एंटर कर रहे हैं। ये वही कार्ड आया है बॉटम ऑफ द डेक पर। देखिए, एक नए फेज की शुरुआत हो रही है, अंत से ही आरंभ होता है। ओके, अगर एक साइकिल ख़त्म होता है तो दूसरा साइकिल साथ ही शुरू हो जाता है, लेकिन ये साइकिल आपका बहुत क्लियर रहने वाला है। आपके आसपास जितने भी भ्रम की एनर्जीज थी वो हट जाएंगी अब, और आपको बहुत पॉजिटिवली अब आगे की तरफ को बढ़ना है। जो पिछले साइकिल में हुआ उसे पिछले साइकिल में ही छोड़ दीजिए। नया साइकिल स्टार्ट हो गया है, इस नए साइकिल में आपको क्या काम करना है, लेट्स सी दैट। देखिए, यहाँ पर इनर स्ट्रेंथ का कार्ड है, ठीक है। आप अपनी शक्ति को पहचानिए। आप अंदर से उतने स्ट्रांग नहीं दिख रहे हैं, आप कॉन्फिडेंट नहीं हैं अपनी चीज़ों को लेकर। आप इस चीज़ को पहचानिए कि आपके पास भी पावर है, आपकी इनर स्ट्रेंथ बहुत है, लेकिन आप उससे निग्लेक्ट कर रहे हैं, पहचान नहीं रहे हैं। आपको अपनी इनर स्ट्रेंथ पहचाननी होगी और आपको आपके हार्ट चक्रा पर काम करना है, ठीक है। और वेडनेसडे के दिन आप मछलियों को आटे की गोलियाँ डालिए चलते पानी में, जहाँ पर भी मछलियाँ हों वहाँ पर डालिए। ओके, सो हार्ट चक्रा पर काम कीजिए। Okay, the other thing is, यहाँ पर फेथ का कार्ड है। एक चीज़ मैं बताना चाहूँगी, जब मैंने आपको बोला है ना कि मछलियों को गोलियां डालिए आटे की, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपके घर में एक्वेरियम है तो आप उसमें मछलियों को डालेंगे, ऐसा नहीं करना है आपको। ओके, बाहर जाकर डालकर आनी है। The other thing is faith का कार्ड है। आपको विश्वास रखना है, आपको डिवाइन पर भरोसा रखना है। आपका सच में वक्त बदल रहा है, आपको इस बात पे यकीन नहीं आ रहा है तो आपका मोड ऑफ एक्शन ये होना चाहिए कि आपको घबराना नहीं है, आपको काम रहना है, आपको अपने अंदर भी अच्छाई देखनी है और दूसरों में भी अच्छाई देखनी है, तभी आप खुद को रोशन कर पाएंगे और दुनिया को रोशन कर पाएंगे। तो फेथ मेंटेन करके रखना है और अपने थ्रोट चक्रा पर काम करना है, अपने लिए आवाज़ उठानी है। अगर कहीं पर भी कुछ गलत हो रहा है तो वो वहाँ पर आपको एक स्टैंड लेना है, आपको अपने ऊपर विश्वास रखना है, आपको दूसरे की आवाज़ के नीचे नहीं दबना है। इस तरह की एनर्जीज हैं आपके लिए। द अदर थिंग इज, यहाँ पर अर्थ कनेक्शन का कार्ड है। देखिए, आपको ग्राउंडेड रहने की ज़रूरत है, वो आप हो रहे हैं, वक्त के साथ आप ग्राउंडेड हो रहे हैं, लेकिन किसी भी तरह से आपके अंदर अहंकार का भाव नहीं आना चाहिए, ठीक है। आपको ज़मीन पर ही रहना है। आपके अगर सारे सपने पूरे होने लगेंगे तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप हवा में उड़ने लगे। मीन्स आपको दूसरे को नीचा नहीं दिखाना है, कहने का मेरा मतलब ये है। ओके, ये आपका मोड ऑफ एक्शन होना चाहिए फॉर दिसंबर 2020। एक चीज़ और, सैटरडे के दिन आप किसी भी नीली चीज़ का दान करें। ओके, इस तरह की एनर्जीज है। ये आपका mode of action for December 2020। आप अगर ये जो मैंने आपको गाइडेंस दी है आप इसे फॉलो करेंगे, डेफिनेटली आपको फ़ायदा होगा। द अदर थिंग इज, देखते हैं कि डिवाइन दिसंबर 2020 में आपको क्या ब्लेसिंग्स देना चाहते हैं। What are the blessings and messages from divine for Leo people for December 2020? See, divine कैसे गाइडेंस देते हैं, I am really very very shocked. यहाँ पर भी बॉटम ऑफ द डेक पे ये कार्ड आया है। डिवाइन आपको ये मैसेज देना चाहते हैं कि नया साइकिल स्टार्ट हो रहा है आपका, उम्मीद की पहली किरण। ओके, येलो कलर है, बहुत ही ब्राइट एनर्जीज की तरफ अब आप बढ़ने वाले हैं इस दिसंबर में। ओके, पूरा साइकिल आपके लिए चेंज हो चुका है, नया साइकिल आपके लिए स्टार्ट हो गया है। दिसंबर 2020 बहुत ही ब्यूटीफुल है आपके लिए। लेकिन डिवाइन आपको एक मैसेज देना चाहते हैं कि आप थोड़ा टाइम अकेले में स्पेंड कीजिए ताकि आप अपनी हायर सेल्फ के साथ कनेक्ट कर सकें और अंदर और बाहर की शांति का अनुभव आप कर सकें। थोड़ा सा टाइम आप स्पेयर कीजिए अपने लिए। ओके, ये मैसेज है डिवाइन का आपके लिए। द अदर मैसेज, देखिए आप बहुत डर डर कर चल रहे हैं। आप इस जर्नी में अपना कंट्रोल छोड़ दीजिए। ये डिवाइन जर्नी है, ठीक है, डिवाइन ने आपके लिए सिलेक्ट की है, तो इस जर्नी में खुद को सरेंडर कर दीजिए और आगे बढ़िए, आपको डायरेक्शन अपने आप मिलती जाएगी। ये मैसेज है डिवाइन का आपके लिए। The other card is great adventure का कार्ड है। आपको लग रहा है कि चीज़ें खराब होने वाली हैं, आपके अंदर बहुत डर है, लेकिन डिवाइन आपको ये कह रहे हैं कि चाहे आपको लग रहा है कि रिस्क है, तो आप डिवाइन को सरेंडर करते हुए ये रिस्क लीजिए और आगे की तरफ को बढ़िए। आपको ऐसा लगता है कि इस टर्मोइल से आपकी नाव डूब जाएगी, जैसे कि ये वेव्स बन रही हैं, लेकिन आपकी नाव को किनारा ज़रूर मिलेगा। ये डिवाइन का प्रॉमिस है आपसे। आप बस आगे की तरफ को बढ़िए, अपना कर्म कीजिए। ये मैसेज डिवाइन आपको देना चाहते हैं। The other thing is, divine आपको ये चीज़ कहना चाहते हैं कि आप चीज़ों को बहुत छोटे पैमाने पर देख रहे हैं, ऊपर से देखिए चीज़ को, गेट द बिग पिक्चर। छोटी छोटी चीज़ों पर ध्यान अटकाने से कुछ नहीं होने वाला। जो कुछ भी आपके अराउंड हो रहा है उसके अंदर ना जाकर बाहर से उस चीज़ को देखिए, तब आपको डिवाइन प्लान समझ आएगा। ये डिवाइन आपको मैसेज देना चाहते हैं। आपकी जर्नी बहुत ही खूबसूरत जर्नी है, बहुत ही खूबसूरती के साथ आगे बढ़ रही है, तो आप प्लीज़ इस जर्नी में खुद को अकेला फील मत कीजिए। डिवाइन आपके साथ है, आपको सपोर्ट कर रहे हैं। आपका नया साइकिल शुरू हुआ है, बहुत ही ऑनेस्टी के साथ अपने इस नए साइकिल पर आगे की तरफ को बढ़िए। आई होप Singh Rashi वाले लोगों को ये रीडिंग पसंद आई हो। नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आप प्लीज़ मेरी ये वीडियो अपनी फैमिली, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिए, ताकि अगर आपके नियर वंस या आपके डियर वंस इस किसी प्रॉब्लम में है या उनको कोई शक है अपनी जर्नी के रिगार्ड में, तो उन्हें इस वीडियो से काफ़ी क्लियरेंस मिल सकती है। आप उनकी हेल्प कर सकते हैं। आपको ये रीडिंग पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अब आप मेरे चैनल की मेंबरशिप भी ज्वाइन कर सकते हैं। ये मेंबरशिप आप दो लेवल्स पर ज्वाइन कर सकते हैं। सब्सक्राइब के बटन के साथ ज्वाइन के बटन को क्लिक कीजिए, वहाँ पर आपको दो लेवल्स नज़र आएंगे।
उन दो लेवल्स में से आप अपने लिए जो अच्छा भी लेवल सेलेक्ट करना चाहें आप कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। वहाँ पर मैं मेंबर्स के लिए एक्सक्लूसिव वीडियोस पोस्ट करूँगी जो कि सिर्फ मेंबर्स को ही नज़र आएंगी। वहाँ पर मैं हीलिंग वीडियोस भी पोस्ट करूँगी और मैनिफेस्टेशन वीडियोस भी मैं वहीं पर ही प्रोवाइड करूँगी। तो आप इंटरेस्टेड हैं तो आप अपने अकॉर्डिंग मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हैं। जिन सब्सक्राइबर्स को ज्वाइन का बटन अवेलेबल नहीं है वहाँ पर आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स को क्लिक कीजिए, वहाँ पर पेट्रियन का ऑप्शन है, आप वहाँ पर खुद को रजिस्टर कर सकते हैं। वहाँ पर भी आपको सारी वीडियोस अवेलेबल होंगी जो कि मेंबर्स के लिए हैं। Thanks for watching, see you soon.